अस्सलाम वालेकुम guys, welcome to my YouTube channel Forces Dream. मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। सो, आज की मेरी वीडियो PMA 150 long course से रिलेटेड है और इस वीडियो में मैं आपके साथ initial test pattern and syllabus share करूँगी। सो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल फोर्सेस dream को सब्सक्राइब नहीं किया या अगर आप न्यू हैं इस चैनल पर तो आप सब्सक्राइब कर दें, साथ में बेल आइकन के बटन पर क्लिक करें ताकि मेरे आने वाली कोई भी न्यू इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप मिस ना करें। सो, इस वीडियो में मैं आपके साथ डिटेल शेयर करने लगी हूँ कि Initial Test Pattern क्या होता है, syllabus क्या होता है और आपने किस किस जगह से प्रिपरेशन करनी है या आपने कौन सी बुक्स फॉलो करनी है PMA long course को में क्वालिफाई करने के लिए या इसको पास करने के लिए, या इसमें कितना टाइम रिक्वायर्ड होता है हर क्वेश्चन के लिए या हर पार्ट के लिए। सो, अपनी वीडियो एंड तक देखनी है ताकि आप कोई भी पार्ट मिस ना करें। सबसे पहले Initial Test में टू टाइप्स ऑफ टेस्ट होते हैं, एक इंटेलिजेंस टेस्ट और दूसरा एकेडमिक टेस्ट। अगर मैं इंटेलिजेंस टेस्ट की बात करूँ तो इंटेलिजेंस टेस्ट में दो पार्ट्स होते हैं, verbal intelligence test and non verbal intelligence test. और अगर मैं टाइम रिक्वायर्ड की बात करूँ कि कितना एमसीक्यूज़ होते हैं और कितने टाइम रिक्वायर्ड होते हैं, सो वर्बल इंटेलिजेंस टेस्ट के 84 एमसीक्यूज़ होते हैं एंड 30 मिनट्स रिक्वायर्ड होते हैं। और नॉन वर्बल इंटेलिजेंस टेस्ट में 64 एमसीक्यूज़ होते हैं एंड 30 मिनट्स रिक्वायर्ड होते हैं। और आपने 84 एमसीक्यूज़ वर्बल के 30 मिनट्स में कंप्लीट करने हैं। अगर आप कंप्लीट ना कर पाए, अगर आपका ज़्यादातर पोर्शन रॉन्ग हुआ वर्बल इंटेलिजेंस टेस्ट में, तो आप क्वालिफाई नहीं कर सकेंगे नॉन वर्बल इंटेलिजेंस टेस्ट के लिए। और जो नॉन वर्बल इंटेलिजेंस टेस्ट है उसके 64 एमसीक्यूज़ आपने 30 मिनट्स में कंप्लीट करने होते हैं। अब मैं आपके साथ डिटेल्स शेयर करूंगी कि वर्बल इंटेलिजेंस टेस्ट में कौन-कौन से पोर्शंस इंक्लूड हैं। तो उसमें नंबर सीरीज़ है नंबर वन पर, सेकंड पे वर्ड सीरीज़ है, थर्ड पे एनालॉगी है, फोर्थ पे odd man out and classification है, फिर डायरेक्शंस हैं, फिर डेज सीक्वेंस हैं, फिर वर्ड फॉर्मेशन है एंड जंबल वर्ड्स। अगर मैं नॉन वर्बल इंटेलिजेंस टेस्ट की बात करूं तो उसमें analogy, series, least like others, clockwise and anti clockwise include होते हैं। अगर मैं एकेडमिक टेस्ट की बात करूं तो academic test comprises of the following subjects, जिसमें हमारे पास इंग्लिश, मैथ्स, पाकिस्तान स्टडीज़, इस्लामियात एंड जनरल नॉलेज आते हैं। और अगर मैं एमसीक्यूज़ की बात करूं तो एकेडमिक टेस्ट में 50 एमसीक्यूज़ एंड 30 मिनट्स रिक्वायर्ड होते हैं। सो एकेडमिक टेस्ट टफ नहीं होता और वो आप इजीली सॉल्व भी कर देते हैं।
अच्छा, so I will cover some important points here कि आपने इंग्लिश के टेस्ट का क्या syllabus है बेसिकली और आपने कहाँ से प्रिपरेशन करनी है, किन किन टॉपिक्स को प्रिपेयर करना है। सो, हाँ, इंग्लिश में बेसिक प्रेपोजिशंस होती हैं, टेंसेस होते हैं, आपको टेंसेस पे ग्रिप होनी चाहिए तो आप इजीली सॉल्व कर सकते हैं इंग्लिश का paper. Voices, active voice, passive voice, direct and indirect, आपने इसकी प्रैक्टिस करनी है। And revise parts of speech too. English के लिए ये इनफ है, ठीक है। सिर्फ आप प्रेपोजिशंस, टेंसेस पर आपकी ग्रिप होनी चाहिए, active voice and passive voice and direct and indirect की प्रैक्टिस करें तो, and also parts of speech too. So आपका ये इनफ है, आपकी इंग्लिश का पोर्शन क्लियर हो जाएगा। अगर मैं मैथ्स की बात करूं तो बेसिक मैथ्स होती है लाइक अप्लाइंग डी मास रूल। आपको पता होगा डी मास क्या होता है, division, multiplication, addition and subtraction. Simple से एमसीक्यूज होते हैं, परसेंटेज के क्वेश्चंस होते हैं, basic basics of derivation and integration etcetera. Revise basic maths topics, not too tough, even a pre medical and F S students can solve. So इतना टफ नहीं होता। आपको डी मास रूल्स के क्वेश्चंस का पता होना, आपको पता होना चाहिए कि डी मास रूल्स अप्लाई होते हैं क्वेश्चन में। और अगर किसी ने मैथ्स नहीं भी पढ़ी हो, लाइक एफ एस सी के बच्चे, F S C pre medical के बच्चे भी वो टेस्ट ईजिली सॉल्व कर सकते हैं। Okay, now about the general knowledge, current affairs, तो prepare GK about world and current affairs of the world from any book और ऑनलाइन सोर्स। और सबसे पहली बात ये कहूँगी कि अगर आप न्यूज़ में आपको इंटरेस्ट है, पॉलिटिक्स में इंटरेस्ट है, आप न्यूज़ सुनते होंगे या आप सिर्फ हेडलाइन से देख लिया करें तो आपको पता चल जाएगा कि आपके मुल्क में क्या चल रहा है और बाकी आपकी पूरी दुनिया में क्या चल रहा है। आपको थोड़े बहुत करंट अफेयर्स और जनरल नॉलेज का उधर से ही पता चल जाता है। Now I'm talking about the Pakistan study. History of Pakistan is same. You can prepare it from anywhere. आपको हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान का पता होना चाहिए कि पाकिस्तान का बना और इसमें किन किन लोगों की ही जदोजहद थी या किन लोगों ने अपना फ़राइज़ सर अंजाम दिया और किस तरह और कितनी ज़्यादा कुर्बानियों से हासिल हुआ। फिर कश्मीर इशू और फिर 1973 का कॉन्स्टिट्यूशन, 1962 का कॉन्स्टिट्यूशन, 1956 एंड सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट 1973 का कॉन्स्टिट्यूशन है, इसका पता होना चाहिए। और आपको इसी के बारे में थोड़ी बहुत इंफॉर्मेशन होनी चाहिए, ज़्यादा डीप ना चाहिएगा। ओके, इस्लामिक जीके की बात करूं तो Islamic GK is almost same, you can prepare from any platform. इस्लामियात के जीके के लिए बात करूं तो आपको गज़वा का पता होना चाहिए, गज़वा बदर, गज़वा उहद, गज़वा खंदक के सारे जितने भी गज़वा हैं इनका थोड़ा बहुत आपको इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। फिर मदनी सूरतें कितनी हैं, मक्की सूरतें कितने आयात कितनी हैं, रकू कितने हैं, सजदे कितने हैं, तो इन थोड़े बहुत बेसिक बातों का पता होना चाहिए। आपको छः के छः कलमे याद होने चाहिए, ठीक है, क्योंकि इंटरव्यू आपसे इंटरव्यू के दौरान भी पूछ सकता है और वैसे भी पूछ सकते हैं पेपर के दौरान। सो एकेडमिक पोर्शन में अबव मेंशन फाइव टाइप्स के मिक्स क्वेश्चंस होंगे, तो you can easily tackle them because ये टफ नहीं होते। सो, आज की वीडियो आई होप कि आप लोगों को पसंद आई होगी और आपको काफ़ी इन्फॉर्मेशन भी मिली होगी कि आपने कहाँ कौन कौन सा syllabus और या कौन कौन सी चीज़ें प्रिपेयर करनी है। सो टेस्ट टफ नहीं होता, सिर्फ वर्बल और नॉन वर्बल इंटेलिजेंस टेस्ट में आपको थोड़ा सा आपको करना पड़ेगा, टाइम मैनेज करना पड़ेगा। जैसे आप टाइम आपको मैनेज करना आ जाएगा, आप प्रैक्टिस करेंगे तो आप इजीली सॉल्व कर सकेंगे, क्योंकि इतना टफ टेस्ट नहीं होता। और जो भी ये टेस्ट पास करेगा वो ही क्वालिफाई करेगा फिज़िकल टेस्ट के लिए एंड इंटरव्यू के लिए। सो अगर आप verbal and non verbal intelligence test की प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, क्योंकि मैंने verbal and non verbal intelligence test पे काफ़ी वीडियोस बनाई हुई हैं। आप प्लेलिस्ट में जाएंगे मेरे चैनल के तो आपको वहाँ मिल जाएंगे, आप वहाँ से प्रिपेयर कर सकते हैं। ओके गाइस, सो मुझे दीजिए इजाज़त नेक्स्ट वीडियो तक के लिए। खुदा हाफिज़, अल्लाह हाफिज़।